वेलकम टू PNS एगरो तो आज हम PNS में दिखाने वाले पत्थी की नई गाड़ी आई है तो यह पुरा फ्रेश स्टॉक है न्यू सिजन का अभी हम बात करेंगे अरीब भाई से भी क्या माल है कैसा माल है अलेकूम असलाम भाई कौन सी गाड़ी यह पत्थी की यह नागोर हरी तो था माल दिखाई है हाँ आज वाल तो बहुत अच्छा आया हुआ है पुरी गाड़ी अभी अनलोड हो रही है यह फ्रेश न्यू सीजन का माल है एकडम हरी पत्ति है अच्छी कोड़ी है पत्ति की साइज अच्छी है एकडम बड़ी निये हर्याना जैसी लेकिन कुछ लोग है जो एसे भी जो सेमी फिल्टर को फिल्टर बोल के बेशते हैं लेकिन आपको पता जाएसा चलेगा उड़ी के अप्ति उठाओ उसको जोर से दबाओ अगर काटा चूबा हाथ में कहीं भी तो मतलब वह फिल्टर नहीं है असा ही से तो अभी ए अपने पास ज कुछ इंершी को सब्सक्राइबMS लिए के व्हों लेकिन जहांए जो तो मेरी पर्सनल चोइस यह रहेगी कि नागोर की खिलाओं जैसे मतलब पती में एक्जेक्ट लोग क्या रिजन सिख रहते हैं मिनेरेल्स होते हैं क्या चीज होती है फाइबर कंटेंट रहता है थोड़ा प्रोटीन भी रहता है पती से डाइजेशन में फाइदा होता है जान यह वार अलग करते हैं कुछ इस तरी के गुणी पैक होते हैं सिलाइए होके इस तरी के गुणी को वेट करेंगा एवरेज गुणी का रेट तो हम अपने लेबर को पूछेंगे हर बार गाडी में अलग आती है तो अबदुल भाहिए से पूछते हैं इस बार पती क्या समझे नहीं दूबारा बलियो एक गुनी का वजन किता रहेगा एक गुनी का वजन 28 से 30 किलो का आएगा अच्छा और माल अच्छा है फ्रेश है फ्रेश है एकदम हरा पत्या एकदम थोड़ा एक गुनी वास उठा के दिखा नाम है लेकिन इस बार आया है पूरा हरा एकदम प्रेश उठा बार आप वाए तो लोगों का वह वह भी सवाल रहता है ना पत्ति कितनी बड़ी गोनी हैं उठा पाएंगे ट्रांसपोर्ट सब्चाएंगे ट्रांसपर्ट नहीं उठा पाएंगे लेबर बुलाना पड़ेगा तो नॉर्मली एक क्वेशन रहता है बाकि अगर आपको PNS आगरों में और भी फीड चाहिए वेड गेनर वेड बूस्टर फीड चाहिए पत्टी के अलावा दाने चाहिए मकई तोकड़ा जवारी जोव सोयाबीन बाजरी और उसके अलावा चना चने का छिलका यहू का भूसा और सोयाबीन बूसा बेर की पत्ती यह सब भी अवैले पर रहते हैं बतलब पत्ती तो मिलीगी मिलीगी साथ लापको जो चीज सही है बगरों से रिलेटेट सारे चीज़े मिल जाएगी बिल्कुल बिल्कुल सब कुछ मिल जाएगा रेट भी अच्छा रहेगा कॉलिटी भी अच्छी रहेगी और एक बात बोलना चाहू अगर कोई अलोवर इंडिया बंगा रहे है तो ट्रांसपोर्ट में चार्जिस लगता है जो चोटी गोनी रहती है समझो दाने की उस पर ट्रांसपोर्ट चार्ज कम लग करीब जाता है लोग यही बोलते मैंने 30 किलो पती लिया था उसका ट्रांसपोर्ट जाए साथ किलो का क्यू लगा है हम नहीं लगाते अपनी मर्जी से ट्रांसपोर्ट का यही रहतो आप अपना गाड़ी को एलेंज कर लो अगर डायरे किसी को माल चाहिए मुंबई से कोई लेकर लेकर जा रहा है तो कि हम लोग वेलेंज कर देंगे सामने अले को अपना ट्रांसपोर्ट दुलना पड़ेगा अगर हमारा पी एनस का स्टार्टर मिक स्पीड लेते हो 20 kg का बैंग उसमें दो बैंग लेते हो 40 किलो के 20-20 किलो के दो बैंग तो उसका 40 का 40 ही लगया क् अगर आपको अच्छा न्यूट्रीशन चाहिए जानवर को बकरी है बकरे है चोटे बच्चे है मेंडे है दुम्बे है तो आपको हरी पती की कॉंट्टिटी ज्यादा मिलेगी हमारे जी एंगी मीक स्पीड में ग्रेंज इसमें हरी पत्ती आएगी चना आएगा मकरी तुक जाओ, बाजरी, यहू, यह सब भी आएगा साथ साथ, मिल्नल मिक्षर भी मिक्स है तो अच्छा मिक्स पीड है बजट में है इस पर चार्ज वेट भी नहीं लगेगा हरी पत्ती लोग है फाइबर आइटा में बहुत अच्छी चीज है डाइजिशन के लिए लेकिन महेंग अच्छी चीजी भीज़वा देंगे पर पत्ती लास में बता दीजिए पर बार देखो उपर से नहीं अंदर से भी हां तो कई वार ऐसा होते है कि अंदर से ज्यादा कांडी है ज्यादा वेश्टी जीए करदा अच्छा अभी यह जो पत्ती आई है आप इसको क्या रिट क अच्छी बड़ी साइज भी है नियु सीजन की है तो जल्दी कटिंग हो जाती है तो कुछ पत्ती बड़ी हो नहीं पाती है तो अगर किसी को भी पत्ती बुकिंग करना है आप लोग दिये वे नमबर पर कॉंटेक्ट कीजिए पी ने सब्सक्राइब की मिन ब्रंच ये मतर सब्सक्राइब करना है तो आप हमें इसके लिए वी कॉंटेक्ट कर सकते हो आप सेल के लिए सेलिंग के लिए ले सकते हो सारे प्रोड़क्स नहीं लेना है सिफ एक पर्टिकुलर प्रोड़क्स लेना है वो भी इसकी भी आपको डिलर्शित मिन जाएगी आप इंडिया में कहीं पर भी मंगवा कर आप सेल कर सकते है अपने लोकल मार्किट में तो वीडियो काफी लंबी होगी लेकिन काफी डिटेल भी दियारी बाइन है तो इस व लोगों से नेक्स लोड़ेंगा तब तक के लिए टेक कार रहा है